स्री सूच जी महराज कहते हैं रिशियों कि स्री परिक्षी जी महराज का प्राकटे कैसे हुआ कि कौरब पांडवों का युद चल रहा था जब सभी कौरब मारे गए एक मात्र बचा है दुरियोधन दुरियोधन असाहे रन भूमी में तड़प रहा है तो अश्वस्थामा गुरु द्रोण पुत्र अश्वस्थामा दुरियोधन के पास जाता है दुरियोधन का सकाता बोले अगर तेरे को अपनी मित्रता निवानी है तो तुझे मेरी इस हालत का बदला लेना होगा और कहाई कि जा पांडवों का वद कर दे अस्वस्थामा क्रोद में वहाँ से चल देता है इधर कहते हैं कि जिसको बचाने वाला इश्वर हो उसका कोई कुछ नहीं कर सकता इसलिए तो कहते हैं कि जाको राखे साइया मार सके ना कोई और बाल ना बाका कर सके जो जग बेरी होई उसका महराज कोई नहीं कुछ भी बिगाड सकता ठाकुर जी तो घट घट के जानकार है सब कुछ पता है तो पांचो पांडवों को ठाकुर जी रात्री में गुमाने के लिए ब्रहमन करवाने के लिए लेके चले गए और शिविर में पांचों पांडवों की जगे द्रोबदी के पांच पुत्र सोई हुए है अस्वस्थामा क्रोध में आया और द्रोबदी के पांचों पुत्रों के धड़ को अलग करके ले गए द्रोपती आती है, द्रोपती विलाप करने लगती है, उदर अस्वस्तामा पहुंच जाता है उदर द्रोपती का विलाप सुना तो ठाकुर जी पांडवों के साथ आते हैं कहते हैं बहन मत रो, जगत में जो होना है उसे कोई नहीं रोक सकता बहुत से भग्त सोचते हैं कि किसी के मृत्यू हो जाए कि इस कारण से मृत्यू हो गई या इस वज़े से मृत्यू हो गई नहीं काल के उपर किसी का वस नहीं है मृत्यू जहां लिखिये आपको वहां खीच के लेके जाएगी तो द्रोप्ति को ठाकुर जी समझाते हैं पांच्यो पांडवों को ठाकुर जी समझाते हैं उदर अस्वस्थामा दुरियोधन को जाके देखाता है दुरियोधन ने देखा तो कहा अरे अस्वस्थामा तूने तो हमारे कुल का ही विनास कर दिया हमारे कुल को ही समाफ्थ कर दिया, इतना कहा और दुर्योधन के प्राण निकल जाते हैं। इधर महराज, पता चलता है कि अस्वस्थामा के द्वारा ये कारे हुआ है, तो अर्जुन जाते हैं, अस्वस्थामा को पकड़ के लेके आते हैं, यहाँ युद्ध भी होता है ब्रह्मास्त्र भी चलाएं जाते हैं और एक ब्रह्मास्त उत्रा के गर्व की और भी फेर दिया जाता है इधर अर्जुन अस्वस्थामा को पकड़ के रसी से बांद के अपने रत के पीछे गसीट कर लेकर के आये है द्रोप्ति के पास बोले ये रहा तेरा गुनेगार जो तुझे सजा देनी है तुम दे सकती हो तो आज ठाकुर जी कहते हैं बोले जिसने बाल हत्या की हो उसे छोड़ना नहीं चाहिए और ब्रहमन को कभी मारना नहीं चाहिए तो अभी इसको मार भी दो और इसको छोड़ भी दो तो अस्वस्थामा के गले में जो जन्म जात मनी थी उसको निकाल लेते हैं और अस्वस्थामा को धक्के दे के वहां से बाहर निकाल देते हैं इधर अस्वस्थामा क्रोध की अगनी में शोताव जलने लगता है और इधर अभी मन्यू की जो पत्नी है मा उत्रा जिनके गर्भ में शुशुपल रहा था अस्वस्थामा को जो ब्रह्मास्त्र था वो मैया उत्रा के गर्भ को जला रहा था इधर ठाकुर जी द्वारी का जाने के लिए तयार होते हैं तो मा उत्रा दोडे दोडे ठाकुर जी के पास आई और कहने लगी है प्रभू कि पाही पाही महायोगिन देव देव जगत पते नान्यम तवध भयं पशे यत्रम रत्यू परस्परम हे गोविंद हे गोपाल हे माधो मेरी रक्षा कीजिए मैं आपकी शरण में आई हूँ ये ब्रह्मास्त्र मेरे गर्भ को जला रहा है क्रपा करकी मेरी रक्षा कीजिए तो ठाकुर जी सुक्षम रूप बनाकर कि मा उत्रा के गर्ब में उस सिशु की रक्षा करते हैं बोलिये श्री द्वारी का अधिश भगवायने की जैन और इधर ठाकुर जी को जाना तो था द्वारी का तो यहां बुआ कुंती से भेट होती है जो ठाकुर जी को बंदन करती हैं बोले ठाकुर जी कहते हैं अरे भुआ नित्य प्रती दिन तो हम आपको बंदन करते हैं करते थे लेकिन आज आप हमें क्यों बंदन कर रही हैं बोले महराज इसलिए कि जितना हम भगवान को बंदन करेंगे न उतने भगवान बंधन में बंधेंगे ठाकुर जी को बांधना है तो नित्य प्रती दिन बंधन करते रहे सेवा करते रहे माता पिता की सेवा करते रहे ठाकुर जी बंधन में बंध जाएंगे तो बोले महाराज हे प्रभू हे इश्वर कहने को तो आप मुझे भुआ कहते हो लेकिन हो तो जगत के पिता आप इसलिए आपको बंदन कर रही है आज मैं आज से ना बड़ा प्रसन्नु मांग लो आपको क्या अच्छे है वो ले हे इश्वर ऐसी खृपा करो कि मेरे जीवन में ना बस दुख ही दुख आई सुख ना आई वो ले कैसी बाते कर रही हो बुआ सारा जीवन आपने दुख देखा और मांगने की बारी आई तो भी दुख मांग रही है और हम क्या करते अगर सोचो कि इश्वर हमारे सामने खड़े हो तो इतनी लंबी सी लिस्ट बना देंगे बोले प्रभू ये लो लिस्ट और कर दो जो भी लिखाए ना सी ये सारा काम होना चे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया बोले महाराज जीवन में ना दुख ही दुख है देखो सुख होता है तो हम भगवान को भुला देते हैं और दुख होता है तो हम इश्वर को याद करते हैं कहते हैं ना की दुख में सुमिरन सब करे और सुख में करे ना कौन जो सुख में सुमिरन करे तो दुख का है को हो हमारा उल्टा है बोले प्रभु दुख में याद आते हो मैया कहती है गुआ कुंती कह रही है इश्वर ऐसा सुख तो मुझसे कोशों दूर रहे जो तेरे नाम को भुला दे क्यूंकि प्रभु कीवा सुख के माथे सिल पड़े जो हरी रिदे सोंजाए की बलिहारी वा दुख की में जो पल पलि नाम जबाए कीवा सुख के माथे सिल पड़े सिल समस्ते हो सिल बट्टा जो पहले मया है पहले होते थे लेकिन आज तो जमना इतना बदल गया कि सब कुछ टेक्नोलोजी के अकॉर्डिंग सारी चीज़े बदल गए तो वा सुख की माते ठाकॉर वो सिल पड़े वो पथर पड़े जो तेरा नाम एक शन भी इस रिदे से दूर हो जाए और बलिहारी वा दुख की में अरे वा दुख की बली बली जाओं महराज जो आपका नाम मेरे मुख पे हो तो ठाकॉर जी यहां तथास्तु कहते हैं मैया ने बहुत सारे प्रिश्ण भी किये हैं और इधर भगवान तथास्तु कहते हैं बहुत सारे क्रपा यहां मैया के उपर करते हैं और यहां से इतना अंतमे मिया कुंती मांगतियें कि प्रभु आप हमें छोड़ के द्वारी का मत जाईए